तत्वों का वर्गीकरण एवं गुणधर्मों में आवर्तिता, इसके अंतर्गत हम आज पढ़ने वाले हैं परिचय, वर्गीकरण का इतिहास, मेंडलीफ की आवर्त सारणी और मेंडलीफ की आवर्त सारणी के गुण दोष। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं परिचय। परिचय के अंतर्गत ये चीज़ें आती हैं कि तत्वों के वर्गीकरण की आवश्यकता वास्तव में पड़ी क्यों। असल में शुरुआत में तत्वों की संख्या बहुत कम थी, तो किसी भी प्रकार के वर्गीकरण की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि हम आसानी से किसी भी तत्वों के गुणों और सब चीज़ों का अध्ययन कर सकते थे। परंतु धीरे धीरे तत्वों की संख्या बहुत बढ़ती गई और इसके बाद हमें तत्वों के वर्गीकरण की आवश्यकता महसूस हुई। तो आवर्तिता शब्द जो इस पूरे अध्याय में बार बार आने वाला है, पहले हम उसका अर्थ समझ लेते हैं। आवर्तिता शब्द का अर्थ होता है निश्चित अंतराल के पश्चात पुनरावृत्ति। जैसे आप घड़ी की सुइयों को देखते हैं, यदि घड़ी की सुई 12 से चलना चालू होती है तो एक निश्चित समय पश्चात वो फिर से 12 में पहुंच जाती है। जैसे सेकंड का कांटा 60 सेकंड के बाद, मिनट का कांटा जो है वो 60 मिनट के बाद और घंटे का कांटा 12 घंटे के बाद पुनः उसी स्थान पर आ जाता है जहां वो पहले था। तो आवर्तिता का अर्थ होता है पुनरावृत्ति। तत्वों के परिप्रेक्ष्य में हम आवर्तिता शब्द जो इस्तेमाल करते हैं उसका अर्थ होता है परमाणु संख्या के निश्चित अंतराल के बाद तत्वों के गुण धर्म में पुनरावृत्ति। तो जैसे जैसे तत्वों की संख्या बढ़ती गई तो उन्हें याद रखना, उनका अध्ययन करना जटिल होता गया और उनके वर्गीकरण की आवश्यकता महसूस हुई कि हम समान तत्व वालों को एक साथ रखें, अलग वाले को अलग अलग रखें ताकि उनका अध्ययन आसान हो जाए। तो इस क्षेत्र में कई प्रयास किए गए। तो हम देखते हैं कि वर्गीकरण का क्या इतिहास रहा। वैसे तो बहुत सारे वैज्ञानिकों ने तत्वों के वर्गीकरण का प्रयास किया, परंतु उनमें से मुख्य उल्लेख जो आते हैं वो एक है डॉबरनियर का। डॉबरनियर ने एक त्रिक नियम दिया था और उन्होंने क्या किया था, उस समय के जितने भी ज्ञात तत्व थे उनको तीन तीन के वर्ग में, तीन तीन के ग्रुप में, समूह में उनको रखा था और ये बोला था कि पहला और तीसरा तत्व जो है उसका परमाणु द्रव्यमान का यदि हम औसत निकालेंगे तो वो बीच वाले तत्व के परमाणु द्रव्यमान के बराबर होगा। जैसे उदाहरण में आप यहाँ पर देखिए, lithium, calcium, chlorine, sodium, strontium, bromine, potassium, barium, iodine. ये डॉबरनियर ने ऐसे कुछ त्रिक बनाए थे। जैसे उदाहरण के लिए लिथियम का परमाणु द्रव्यमान 7, पोटेशियम का 39। अगर आप दोनों का दोनों को जोड़ के 2 से भाग दे देते हैं तो ये लगभग 23 के बराबर आता है। अर्थात पहले और तीसरे तत्वों के परमाणु द्रव्यमान को आप जोड़ देते हो और जब उसको 2 से भाग देते हो तो बीच वाले का द्रव्यमान निकल आता था। तो उन्होंने कुछ तत्वों को के त्रिक बनाए, परंतु ये जो नियम था वो सभी तत्वों के लिए लागू नहीं हो पाया, बहुत ही कम संख्या के तत्वों के लिए ये लागू हो पाया। इस तरह ये आगे जाके असफल हो गया। दूसरा है न्यूलैंड का अष्टक नियम। अंग्रेज रसायनज्ञ जॉन न्यूलैंड ने 1866 में एक अष्टक नियम प्रस्तुत किया था और इस नियम के अनुसार उन्होंने ये बताया कि जब तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, अर्थात हल्के तत्वों को पहले और धीरे धीरे उनके परमाणु द्रव्यमान को बढ़ते हुए क्रम में यदि हम व्यवस्थित करते हैं तो प्रत्येक आठवां तत्व जो होता है वो पहले तत्व के गुणधर्म में समानता दिखाता था। अब न्यूलैंड ने इसे अष्टक नियम कहा क्योंकि यहाँ पे संख्या 8 की बार बार पुनरावृत्ति हो रही थी। आठवां तत्व जो था वो पहले तत्व से, नौवां तत्व दूसरे तत्व से, इस प्रकार ये समानता दर्शाते थे। इसकी तुलना न्यूलैंड ने संगीत के 7 सुरों से की और उन्होंने कहा कि जैसे संगीत के 7 स्वर सा रे गा मा पा धा नी, नी के बाद सा फिर से पहले जैसा है, तो उसी आधार पर उन्होंने इसकी तुलना संगीत के 7 सुरों से भी की थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे तत्व lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. अगर आप नंबरिंग करें तो 1 2 3 4 5 6 और 7, ये देखिए आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 और 7, ये 7वां नंबर का है। अब सोडियम आया 8वें नंबर पे, इसके गुण पहले वाले से मिल रहे हैं, ठीक है। मैग्नीशियम आया 9th पे, ये दूसरे नंबर से मिल रहा है। तो उन्होंने जो है इस तरह से व्यवस्थित किया था। परंतु अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पर उत्कृष्ट गैसें मिसिंग दिख रही है। उस समय पर उत्कृष्ट गैसों की खोज नहीं हुई थी, इसीलिए यहाँ पर उत्कृष्ट गैसें आपको मिसिंग दिखाई देंगी। बाद में जब उत्कृष्ट गैसों की खोज हुई तो ये क्रम 8 न रह के 9 हो गया। और ये जो वर्गीकरण था ये केवल कुछ हल्के तत्वों तक ही सीमित था। जैसे जैसे तत्व का परमाणु भार बढ़ता जाता था ये न्यूलैंड का अष्टक नियम ज़्यादा सफल नहीं हो पाया, इसीलिए इस नियम को बाद में अमान्य कर दिया गया। इसके बाद अगला वर्गीकरण दिया लोथर मेयर ने। लोथर मेयर ने क्या किया, जर्मन के वैज्ञानिक थे, उन्होंने तत्वों के परमाणु भार और परमाणु आयतन के बीच में ग्राफ खींचा। तो उन्होंने देखा कि समान गुण वाले तत्व वक्र में समान स्थानों पर आते हैं।
अर्थात तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं। यहाँ पर ये लाइन जो है वो ध्यान देने योग्य है कि तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं। उन्होंने फिर से परमाणु भार को आधार रखा और ये बताया कि परमाणु आयतन के वो आवर्ती फलन होते हैं। ये आप चित्र से अच्छी तरह समझ सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ग्राफ खींचा हुआ है एटॉमिक वॉल्यूम यानी कि परमाणु आयतन और एटॉमिक मास यानी कि परमाणु भार के मध्य। तो लोथर मेयर ने ये कहा कि ग्राफ में जो जो तत्व समान स्थितियों में आ रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं रुबिडियम टॉप में है, ऐसे ही पोटेशियम आपको ऊपर पीक पे दिखाई दे रहा है, सोडियम आपको पीक पे दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आपको जो ग्राफ मिलता है उनके गुण एक समान, और जो आपको नीचे में दिखाई दे रहे हैं जैसे कार्बन, सिलिकॉन, तो उनके गुण एक जैसे। परंतु उन्होंने ये जो ग्राफ बना के तत्वों के परमाणु आयतन और परमाणु भार के बीच आवर्तिता दर्शाने की कोशिश की, ये वर्गीकरण बहुत ज़्यादा सफल नहीं हुआ। और इसके बाद मेंडलीफ आए और उन्होंने लोथर मेयर के नियम को थोड़ा सा रूपांतरित किया। और मेंडलीफ एक रशियन केमिस्ट थे जिनका जन्म 8 फरवरी 1834 को और मृत्यु 2 फरवरी 1907 को हुई थी। इन्होंने तत्वों के वर्गीकरण के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन्होंने बड़ी संख्या में तत्वों के रासायनिक गुणों का अध्ययन किया और निष्कर्ष निकाला कि जो उनके रासायनिक गुण हैं वो उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं। तो वास्तव में इन्होंने लोथर मेयर के नियम को रूपांतरित किया था, क्योंकि लोथर मेयर ने ये कहा था कि तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन। तो परमाणु आयतन पर फोकस किया था लोथर मेयर ने, इन्होंने रासायनिक गुणों पर फोकस किया। मेंडलीफ ने उस समय के ज्ञात लगभग 63 तत्वों का वर्गीकरण किया था और 63 तत्वों का वर्गीकरण करके उन्होंने अपने आवर्त सारणी में ऐसे कई सारे रिक्त स्थान छोड़े थे और तत्वों के गुणों की भविष्यवाणी की थी। उन्होंने कहा था कि भविष्य में ऐसे तत्व खोजे जाएंगे जिनके गुण ऐसे ऐसे होंगे, अर्थात उन्होंने पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी। तो मेंडलीफ ने जो आवर्त नियम दिया वो यह था कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु द्रव्यमानों के आवर्ती फलन। अभी तक हमने जितने भी वर्गीकरण देखे, चाहे वो डोबर्नियर का हो, लोथर मेयर का हो, न्यूलैंड का अष्टक नियम हो, सब के सब परमाणु द्रव्यमान पर ही आधारित हैं। इसके बाद मेंडलीफ की आवर्त सारणी देख।
यहाँ पर आप देख सकते हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी दिखाई दे रही है। इस सारणी में ऊपर से नीचे और दाएं से बाएं दो तरह से आप चल सकते हैं। तो जब आप ऊपर से नीचे आते हैं, जिसे हम ऊर्ध्वाधर पंक्ति कहते हैं, वह कहलाता है वर्ग। ये देखिए। और जब बाएं से दाएं चलते हैं तब वह कहलाता है आवर्त, इस प्रकार। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुल 6 आवर्त हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 आवर्त हो गए। और रोमन संख्या में जो लिखा हुआ है 1 से लेकर 8 तक, तो यहाँ पर कुल हो गए 8 वर्ग। इस प्रकार 8 वर्ग, 6 आवर्त। अब आप यहाँ पर देखिए कि 1 से लेकर 7 तक प्रत्येक वर्ग को 2 उपवर्गों में बांटा गया है। 1 से लेकर 7 तक, 8वें को नहीं, 1 से लेकर 7 तक को 2 उपवर्ग ए और बी में बांटा गया है। और जो 8वां वाला वर्ग है उसे त्रिक के रूप में वहाँ पर 3 धातुएं रखी गई है, जैसे आयरन, कोबाल्ट, निकेल। तो इसका प्रारूप अन्य वर्गों से भिन्न है। 8वें में ए और बी नहीं रखा गया है, केवल 7वें तक ही उपवर्ग ए और बी रखा गया है। देखिए,
पहले वर्ग के ऊपर में लिथियम, पोटेशियम, रुबिडियम आपको दिखाई दे रहे हैं और बी में सोडियम, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड दिखाई दे रहे हैं, जबकि आठवें में ए और बी उपवर्ग नहीं रखा गया है।
मेंडलीफ की आवर्त सारणी का विवरण अभी अभी आपको चित्र में दिखाया कि जो ऊर्ध्वाधर पंक्तियां हैं उन्हें वर्ग कहा गया। तो कुल इसमें 8 वर्ग हैं और क्षैतिज पंक्तियों को आवर्त कहा गया, कुल 6 आवर्त हैं। वर्गों को रोमन संख्या से दर्शाया गया और बाद में 0 ग्रुप इसमें जोड़ा गया जब अक्रिय गैसों की खोज हुई। तो जो शुरू के 7 वर्ग हैं 1 से लेकर 7 तक, उन्हें उपवर्गों में ए और बी में बांटा गया है, जबकि 8वें वर्ग को उपवर्ग में नहीं बांटा गया, त्रिक के रूप में व्यवस्थित किया गया है। और ये 0 वाला है, इसे काफ़ी बाद में जोड़ा गया। मेंडलीफ आवर्त सारणी के क्या क्या गुण थे ये हम देख लेते हैं। मेंडलीफ आवर्त सारणी से हमको क्या क्या लाभ हैं ये उनके गुण के अंतर्गत ही आएंगे। सबसे पहली चीज़ ये थी कि तत्वों का वर्गीकरण काफ़ी व्यवस्थित हो गया था, इसीलिए तत्वों का अध्ययन करना आसान हो गया था। और हम यदि किसी विशेष वर्ग के एक तत्व के गुण हमें ज्ञात हों तो हम उसके अन्य तत्वों के गुण भी जान सकते थे। दूसरी चीज़, मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी में परमाणु द्रव्यमान में वृद्धि और गुणों में समानता पर बहुत जोर दिया था। तो यदि कोई भी विशेष तत्व जब इस व्यवस्था में फिट नहीं बैठता था तो वो क्या करते थे, अपनी आवर्त सारणी में एक स्थान खाली छोड़ देते थे और वो कहते थे कि ये इस स्थान पर कोई एक ऐसा तत्व आना चाहिए जिसके गुण ऐसे ऐसे होंगे, मतलब संभावित स्थिति के आधार पर उनके गुण की संभावना वो पहले ही व्यक्त कर देते थे। तो ये नए तत्वों की खोज में बहुत सहायक था। ठीक है, इसके बाद संदेहपूर्ण परमाणु द्रव्यमानों का सुधार भी जो है वो किया गया। मेंडलीफ ने कुछ तत्वों के परमाणु द्रव्यमानों का उनकी संभावित स्थितियों और गुणों की सहायता से सुधार किया था। जैसे उन्होंने क्या किया था, तत्व बेरिलियम का परमाणु द्रव्यमान पहले 13.5 बताया गया। इसे कैसे निकाला गया था, तुल्यांकी भार और संयोजकता को गुणा करके निकाला गया था। तो पहले उसकी संयोजकता 3 ली गई थी जो कि गलत थी। बाद में इसकी संयोजकता को सुधार कर उसके तुल्यांकी भार से गुणा किया गया और उसका सही द्रव्यमान निकाला गया। इसी प्रकार बहुत से तत्व जैसे कार्बन का, मैग्नीशियम और कैल्शियम के बीच के तत्व का, तो गुणों में अन्य तत्वों के द्रव्यमानों में भी संशोधन किया गया। मेंडलीफ आवर्त सारणी के दोष देख लेते हैं। हाइड्रोजन की स्थिति जो है वो विवादित है। हाइड्रोजन को क्षारीय धातुओं के साथ पहले ए वर्ग में रखा गया, लेकिन यह सातवें ए वर्ग के हैलोजन के साथ भी कई गुणों में समानता दर्शाता है। इस प्रकार हाइड्रोजन का स्थान विवादित है। दूसरा, कुछ तत्वों की असामान्य स्थिति, जैसे मेंडलीफ ने आवर्त सारणी को तत्वों के बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में रखा था, परंतु कुछ परिस्थितियों में अधिक परमाणु भार वाले तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों से पहले रख दिया है। जैसे आर्गन का परमाणु भार 39.9 है और पोटेशियम का 39.1, फिर भी आर्गन को पहले रखा गया। तो ये ऐसा क्यों रखा गया, इसके लिए कोई स्पष्ट कारण नहीं दिया गया था। अगली चीज़ ये थी कि मेंडलीफ ने आवर्त सारणी में समस्थानिकों को स्थान नहीं दिया था, जबकि यह आवर्त सारणी परमाणु द्रव्यमान पर आधारित है। तो समस्थानिकों को स्थान क्यों नहीं दिया गया, इसके बारे में भी कुछ भी नहीं बताया गया। उपवर्ग में तत्वों का सहसंबंध नहीं था, अर्थात गुणों में कोई समानता नहीं थी। जैसे मेंडलीफ के अनुसार जब एक ही वर्ग में उपस्थित तत्वों के गुणों में समानता होनी चाहिए, लेकिन जब वर्ग एक ही है और दो उपवर्ग बनाए गए तो उपवर्गों के गुणों के मध्य कोई समानता नहीं दिखती थी। जैसे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम जो कि प्रथम ए वर्ग में उपस्थित है और प्रथम बी वर्ग में कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, इनके गुणों में आपस में कोई भी समानता नहीं दिखाई देती थी। फिर इन्होंने कई सारे ऐसे भी तत्व थे जिनके गुण समान थे लेकिन उनको अलग अलग वर्गों में रख दिया था। जैसे उदाहरण के लिए कॉपर और मरकरी में बहुत गुण समान थे, परंतु कॉपर को फर्स्ट बी वर्ग में, प्रथम बी वर्ग में और मरकरी को द्वितीय बी वर्ग में रखा था, दोनों को अलग अलग वर्गों में रख दिया था। ऐसे ही लेंथेनाइड और एक्टिनाइड के लिए भी कोई खास उचित ढांचा, उचित स्थान मेंडलीफ की आवर्त सारणी में नहीं दिया गया था और आवर्तिता का कारण भी स्पष्ट नहीं किया गया था। तो इस प्रकार ये मेंडलीफ के आवर्त सारणी के दोष थे। अगली क्लास में हम आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में पढ़ेंगे। तब तक आप इन कुछ प्रश्नों को अपनी फेयर कॉपी में हल करके रखिएगा, जिसमें से सबसे पहली चीज़ न्यूलैंड का अष्टक नियम किसे कहते हैं, दूसरी चीज़ डॉबरनियर का त्रिक नियम क्या है, अगला प्रश्न मेंडलीफ की आवर्त सारणी के गुण एवं दोष लिखिए, मेंडलीफ का आवर्त नियम लिखिए। ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जिन्हें आपको ज़रूर हल करना चाहिए। तो आप इस चैनल के साथ बने रहिए, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो टाइम पर मिलते रहें। So keep watching, thank you, have a nice day.